इंग्लैंड के खिलाफ मुकाबले से पहले लखनऊ पहुंचते ही टीम इंडिया को मिली तीन बड़ी खुशखबरी। मैच से पहले भारतीय टीम में छाई खुशी की लहर। क्या है पूरी खबर बताएंगे आपको, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखना। दोस्तों, वनडे वर्ल्ड कप में भारतीय टीम ने पांच मैच खेले हैं और पांचों ही मैचों में टीम ने शानदार लाजवाब जीत हासिल की है। पिछले मैच में न्यूजीलैंड को हराने के बाद अब टीम इंडिया इंग्लैंड को धूल चटाने मैदान पर उतरेगी। दोस्तों, आपको बता दें कि भारत और इंग्लैंड के बीच ये मुकाबला उनतीस अक्टूबर को खेला जाएगा, जो कि लखनऊ में खेला जाना है। लेकिन दोस्तों, इस मुकाबले से पहले टीम इंडिया को तीन तीन बड़ी खुशखबरी मिली है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कौन सी है वो तीन बड़ी खुशखबरी। दोस्तों, सबसे पहली बड़ी खुशखबरी hardik पांड्या को लेकर आ रही है। जैसा कि दोस्तों आप सब जानते हो, hardik पांड्या बांग्लादेश के खिलाफ मैच में चोटिल हो गए थे, जिसके बाद उन्हें न्यूजीलैंड के खिलाफ पिछले मुकाबले से बाहर बैठना पड़ा था। तो वहीं अब इंग्लैंड के खिलाफ hardik पांड्या के खेलने की पूरी संभावना है, जो कि मैच से पहले कप्तान रोहित शर्मा के साथ साथ पूरी टीम के लिए अच्छी खबर है। इसके बाद दूसरी खुशखबरी की बात करें तो वो है दोस्तों मोहम्मद शमी को लेकर। न्यूजीलैंड के खिलाफ मोहम्मद शमी ने पांच विकेट अपने नाम कर टीम की जीत में बड़ी भूमिका निभाई थी। ऐसे में आने वाले मैचों में भी वो टीम का हिस्सा हो सकते हैं। इसके बाद तीसरी बड़ी अपडेट विराट कोहली को लेकर आ रही है। दोस्तों, न्यूजीलैंड के खिलाफ विराट कोहली ने नाबाद पिचानवे रनों की पारी खेली थी, तो वहीं बांग्लादेश के खिलाफ नाबाद शतकीय पारी देखने को मिली थी। ऐसे में विराट कोहली इस समय जिस तरह से बल्लेबाजी कर रहे हैं वो वाकई ही टीम इंडिया के लिए खुशी की बात है। अगर कोहली का बल्ला आने वाले मैचों में भी इसी तरह चलता है तो वो दिन दूर नहीं जब टीम इंडिया हमें वर्ल्ड कप के फाइनल में दिखाई देगी। तो दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ मैच से पहले ये तीन अच्छी खबरें निकल कर आ रही हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.